What the is going on friends, मेरा नाम है विकी IndiCoder की तरफ से और आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों इंतजार की घड़ी खत्म हो चुकी है because आने वाला है वो वक्त जहां पर साल का बिगेस्ट ऑनलाइन सेल होता है, यानी कि Flipkart Big Billion Days जो कि स्टार्ट होने जा रहा है 16 अक्टूबर से। और दोस्तों यही मैं बोलूंगा बिल्कुल सही वक्त होगा एक स्मार्टफोन परचेस करने के लिए। क्यों? Because आप सभी को पता है कि कोविड सिचुएशन के लिए पिछले कुछ महीनों से फोन की प्राइस बहुत ज्यादा इंक्रीज हो गई थी, लेकिन ये बिग बिलियन डे में मैं बोलूंगा परफेक्ट टाइम होगा कोई स्मार्टफोन बाय करने के लिए। इसके तीन रीजंस है। नंबर वन, यहाँ पर आपको वाइडेस्ट रेंज ऑफ ब्रांड्स मिलेंगे, हर तरह के ब्रांड आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। नंबर दो दोस्तों कि यहाँ पर आपको काफी सारे न्यू इंटरेस्टिंग लॉन्चेस मिलेंगे, यानी कि जो पहले वाले स्मार्टफोन्स है वो तो रहेंगे ही, लेकिन बहुत सारे इंटरेस्टिंग न्यू स्मार्टफोन भी लॉन्च होने जा रहे हैं। और नंबर तीन दोस्तों, इन बिग बिलियन डेज में आपको ऐसे ऐसे कुछ डिस्काउंट और ऑफर मिलने वाले हैं जो कि आपको पूरे साल नहीं मिलेंगे, तो यही बिल्कुल सही वक्त होगा एक स्मार्टफोन परचेस करने के लिए। लेकिन गाइस उससे पहले बता देता हूं कि आप लोगों के लिए एक सरप्राइज है, यानी कि Galaxy F41 brand new smartphone आप में से कोई एक जीत सकता है। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए दोस्तों, क्योंकि मैं आपके बहुत सारे पैसे भी बचाने वाला हूं और आप में से कोई इस फोन को जीत भी सकता है। तो इस वीडियो में दोस्तों मैं ऐसे कुछ स्मार्टफोन पिक करने वाला हूं जो कि डेफिनेटली आपके लिए बढ़िया हो सकते हैं, और मैं बिल्कुल बजट रेंज से स्टार्ट करने वाला हूं 7000 से नीचे, और ये बिल्कुल फ्लैगशिप तक जाएगा। और अगर कुछ एक्स्ट्रा स्मार्टफोन्स भी मुझे पसंद आए तो उनको भी मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। तो गाइस डेफिनेटली डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक्स को फॉलो करना, मेरे ही एफिलिएट लिंक्स है, तो मुझे भी सपोर्ट मिल जाएगा। तो सब कुछ बताऊंगा, उससे पहले डेफिनेटली चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और अगर पहले से ही कर दिया है देन थैंक यू. तो एकदम बजट फोन से स्टार्ट करते हैं 7000 के नीचे, और आपको कुछ ऐसे स्पेक्स मिलेंगे जो कि कमाल के होंगे। तो मेरा फर्स्ट चॉइस होगा दोस्तों यहाँ पर Infinix Smart 4 Plus। इस फोन का मैंने अनबॉक्सिंग मेरे चैनल पे किया था, चाहे तो जाके देख सकते हो। और यहाँ पर दोस्तों आपको 6000 मिली एम्प आवर की बैटरी मिलेगी जो कि इस रेंज में कोई भी ऑफर नहीं करता है। साथ में आपको एक बहुत ही लार्ज 6.8 इंच का डिस्प्ले मिलेगा। और दोस्तों मैंने पर्सनली इस फोन को यूज किया है, ये फोन बहुत ही एक अच्छा बजट फोन है अगर आप ऑनलाइन स्टडी वगैरह करना चाहते हो। और ये फोन दोस्तों आपको 7000 से नीचे मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों मैं सजेस्ट करूंगा Realme C11, और यहाँ पर भी आपको डुअल कैमरा सेटअप मिलता है। और ये फोन भी दोस्तों एक काफी अच्छा फोन है, Realme UI के साथ आता है। और दोस्तों यहाँ पर आपको MediaTek Helio G35 का चिपसेट मिल जाता है, और ये फोन भी दोस्तों आपको 7000 से नीचे देखने को मिल जाएगा। लेकिन गाइज अगर आपका बजट और भी कम है देन मैं आपको सजेस्ट करूंगा Gionee Max, क्योंकि यहाँ पर आपको मिल जाएगा dual camera setup, 5000 milli amp hour की बैटरी, और ये सब दोस्तों आपको 6000 रुपीज से भी कम में मिल जाएगा। अब चलिए दोस्तों 10000 के नीचे के बजट में आ जाते हैं, और इस रेंज में दोस्तों आपको ऐसे कुछ स्पेक्स मिलेंगे जो कि आपको बारह तेरह हजार रुपीज के फोन में मिलता है। तो मेरा फर्स्ट पिक यहाँ पर होगा, और ये मेरा मोस्ट फेवरेट पिक होगा, वो है Poco M2, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलता है MediaTek Helio G80 का चिपसेट, साथ में full HD plus display, 5000 milli amp hour की battery, USB type C port.
साथ में सिक्स जीबी रैम और दोस्तों ये आपको दस हजार के आसपास मिल जाएगा, नीचे ही रहेगा। और दोस्तों ये फोन मैं बिल्कुल आग बंद करके आपको सजेस्ट कर सकता हूँ। नेक्स्ट चॉइस होगा दोस्तों मेरा Infinix Hot 10 और इस फोन को मैंने रिव्यू किया है कुछ दिन पहले चैनल पे। और इस फोन में दोस्तों आपको लार्ज डिस्प्ले मिलता है, पंच होल डिस्प्ले मिलता है, 5200 मिली एम्पियर की बैटरी मिलता है, साथ में सिक्स जीबी रैम और वन ट्वेंटी एट जीबी का स्टोरेज। तो अगर आपको ऐसे सिनेमैटिक डिस्प्ले चाहिए, ज्यादा मेमोरी चाहिए, then Infinix Hot 10 एक बहुत ही अच्छा स्मार्टफोन आपके लिए हो सकता है। अगर दोस्तों आप स्नैपड्रैगन प्रोसेसर के अंदर कोई फोन चाहते हो देन मैं सजेस्ट करूंगा Narzo 20A, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 665 का चिपसेट, साथ में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप, एकदम लेटेस्ट लॉन्च है रियलमी की तरफ से। और ये दोस्तों आपको 10,000 से काफी नीचे मिल जाएगा, तो ये फोन भी आप चेकआउट कर सकते हैं। अब दोस्तों आते हैं 15,000 के नीचे के बजट में और इस रेंज में दोस्तों आपको ऐसे ऐसे कुछ फोन्स मिलेंगे कि धमाका हो जाएगा। और यहाँ पर मेरा टॉप पिक होगा दोस्तों गैलेक्सी A50s, एक नॉन चाइनीज स्मार्टफोन है। बहुत लोग सैमसंग के ब्रांड वैल्यू को प्रेफर करते हैं, तो इसको आप सिलेक्ट कर सकते हो बिकॉज यहाँ पर आपको मिलेगा सैमसंग का एस एमोलेड डिस्प्ले, साथ में यहाँ पर आपको 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा मिल जाएगा, 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी मिल जाएगा। ये फोन दोस्तों 15,000 के बहुत नीचे आने वाला है और मैं डेफिनेटली इस फोन को आपको रिकमेंड कर सकता हूँ, काफी अच्छा फोन है। नेक्स्ट सजेशन होगा दोस्तों मेरा Poco M2 Pro, because यहाँ पर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 730G का चिपसेट, साथ में क्वाड कैमरा सेटअप और 33 वाट का फास्ट चार्जर आपको बॉक्स के अंदर मिलता है। पोको यूआई एक दोस्तों एक बहुत ही ऑप्टिमाइज्ड यूआई है और ये फोन बहुत ही एक अच्छा फोन है, इस फोन को आप पिकअप डेफिनेटली कर सकते हो। और एक चॉइस दोस्तों जिसको मतलब मेंशन करना ही होगा वो है Realme Narzo 20 Pro, एकदम लेटेस्ट लॉन्च स्मार्टफोन है और यहाँ पर आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। तो अगर आप हाई रिफ्रेश रेट डिस्प्ले चाहते हो तो इस फोन में आप जा सकते हो। लेकिन दोस्तों इस फोन का मैं बोलूंगा सबसे हाईलाइटिंग पॉइंट होगा इसका 65 वाट का चार्जर। फास्टेस्ट टेक्नोलॉजी है एटलीस्ट इस रेंज में, इवन ज्यादा रेंज में भी दोस्तों। अगर आप इतना फास्ट चार्जिंग चाहते हो देन डेफिनेटली आप Narzo 20 Pro में जा सकते हो, एक बहुत ही अच्छा स्मार्टफोन है। अब आते हैं 20K के नीचे और दोस्तों यहाँ पर आपको ऐसे ऐसे कुछ स्पेक्स मिल जाएंगे जो कि फ्लैगशिप लेवल के हैं। और दोस्तों मेरा नंबर 1 पिक है जिसको डेफिनेटली ट्राई करना वो है LG G8X, क्योंकि यहां पर आपको मिलता है डुअल स्क्रीन OLED डिस्प्ले. ये डुअल स्क्रीन फोन है और साथ में स्नैपड्रैगन 855 का चिपसेट मिल जाता है जो कि बहुत ही पावरफुल चिपसेट है। और दोस्तों ये एक धमाकेदार फोन होने वाला है, अंडर 20K में आपको मिलेगा। डेफिनेटली अगर आप ऐसा फोन चाहते हो देन कोशिश करना दोस्तों, बिकॉज इसके लिए बहुत ही ज्यादा डिमांड होगा। Next choice is a no brainer और वो है Poco X3। ऑलरेडी हमारे चैनल पे इसके ऊपर 4 वीडियोस आ चुके हैं और दोस्तों इसमें आपको मिलता है 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट, साथ में 33 वाट फास्ट चार्जर, ग्रेट कैमरास, जहां पर आपको सोनी IMX682 का प्राइमरी सेंसर मिलता है। दोस्तों बहुत ही अच्छा फोन है Poco X3, अगर खरीदना चाहते हो देन डेफिनेटली आप इसको जाके परचेस कर सकते हो। यहाँ पर मेरा थर्ड चॉइस होगा Realme 7 Pro, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपको मिलता है AMOLED डिस्प्ले, साथ में 65 वाट का फास्ट चार्जर जो कि ऑलमोस्ट आपको 35 मिनट्स में फोन को फुल चार्ज कर देगा। साथ में आपको मिलेगा 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा सोनी IMX6।
सेंसर के साथ। और दोस्तों यहाँ पर आपको स्टीरियो स्पीकर्स का भी सपोर्ट मिलेगा। तो अगर 20k के आसपास आप फोन चाहते हो then Realme 7 Pro एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अब दोस्तों आते हैं 20k के ऊपर और दोस्तों यहाँ पर मैं किसको छोड़ के किसको रिकमेंड करूं, because ऐसे ऐसे कुछ फोन्स मिलने वाले हैं। बट चलिए आईफोन से ही स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर आप 30k के अंदर कोई आईफोन लेना चाहते हो देन आप iPhone SE 2020 को ले सकते हो। यहाँ पर आपको मिलता है A13 bionic chipset और साथ में यहाँ का कैमरा जो है दोस्तों वो जबरदस्त है। बहुत ही कॉम्पैक्ट फोन है, iOS का सपोर्ट है दोस्तों, लेटेस्ट लॉन्च स्मार्टफोन है। 30k के अंदर अगर आप स्मार्टफोन आईफोन लेना चाहते हो देन आईफोन SE एक बहुत ही अच्छा चॉइस हो सकता है। अगर आप एंड्रॉयड में रहना चाहते हो देन मैं सजेस्ट करूंगा iQOO 3, because दोस्तों यहाँ पर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 865 का चिपसेट। और दोस्तों मैं गारंटी देता हूँ कि इस रेंज में कोई स्नैपड्रैगन 865 आपको नहीं प्रोवाइड करेगा। और दोस्तों यहाँ पर आपको 55 वाट का फास्ट चार्जर भी मिलता है। और डेफिनेटली अगर आप गेमिंग करना चाहते हो, हाई परफॉर्मेंस चाहते हो, iQOO 3 एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन होगा जो कि आपको 30k के नीचे मिल जाएगा। और एक फोन दोस्तों मैं सजेस्ट करना चाहूंगा और वो भी है आईफोन, iPhone XR। यहाँ पर आपको A12 का बायोनिक चिपसेट मिलता है, साथ में 6.1 इंच का रेटिना डिस्प्ले। तो 6.1 इंच रेटिना डिस्प्ले काफी बड़ा डिस्प्ले है। और दोस्तों 40k के अंदर आपको ये फोन मिलेगा और मैं इसको डेफिनेटली सजेस्ट कर सकता हूँ। यूजुअली ये 50k के अराउंड घूमता है। इस रेंज में अगर आपको मिल गया और अगर आप एक आईफोन चाहते हो अभी भी 2020 में मैं इस फोन को सजेस्ट कर सकता हूँ। दोस्तों जैसे कि मैंने पहले भी बोला कि और भी बहुत सारे फोन्स हैं और उनको मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है, आप जाके उन लिंक को फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों कम पैसे में तो स्मार्टफोन मिल जाएंगे, लेकिन अगर हम और भी सेविंग करना चाहते हैं देन क्या करना होगा? तो बहुत ही ईजी है दोस्तों, अगर आपके पास कोई भी SBI डेबिट या फिर क्रेडिट कार्ड है देन उससे आपको 10% डिस्काउंट, एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा। तो अगर खुद के पास है देन ग्रेट, अगर नहीं है तो दोस्त से उधार ले लो, उसको खिला देना बाद में। और सिर्फ इतना ही नहीं, आप चाहे तो अपने ओल्ड स्मार्टफोन को भी एक्सचेंज कर सकते हो। और सबसे अच्छी बात यह है flipkart एक्सचेंज में कि यहाँ पर दोस्तों आप अगर आपके फोन में थोड़ा बहुत स्क्रैचेस भी आ गया, हल्का डैमेज भी हो गया, तो भी आप एक्सचेंज कर सकते हो। उस अकॉर्डिंग वैल्यू थोड़ी बहुत चेंज हो जाएगी, लेकिन आप निराश नहीं होगे, एक्सचेंज हो जाएगा। और मिनिमम एक्सचेंज वैल्यू है दोस्तों एक हजार रुपीज, मतलब आप चाहे तो एडिशनल एक हजार रुपीज और भी डिस्काउंट पा सकते हो। इस दौरान दोस्तों आपको flipkart मोबाइल प्रोटेक्शन पे भी अच्छे ऑफर्स मिल जाएंगे। इवन सिलेक्टिव मॉडल पे ये आप एक रुपीज में पा सकते हो, वन रुपीज। और ये दोस्तों बहुत कुछ कवर करता है, जैसे कि अगर आपका स्क्रीन टूट गया या फिर आपके मोबाइल में कोई वाटर डैमेज हो गया या फिर सॉफ्टवेयर इशू आ गए, तो ये सब कुछ आप डेफिनेटली अवेल कर सकते हो। दोस्तों ये मैं डेफिनेटली सजेस्ट करता हूँ कि ऐसे मोबाइल प्रोटेक्शन प्लान आप ले लो। फाइनली और एक चीज मैं मेंशन करना चाहूंगा वो है flipkart स्मार्ट अपग्रेड। तो ये कुछ सिलेक्टिव सैमसंग के मॉडल्स के लिए फिलहाल है। तो इसमें क्या होगा कि अगर आप इन फोन्स को खरीदना चाहते हो देन आप बस सेवेंटी परसेंट पे कर सकते हो। यस, बस सेवेंटी परसेंट पे करके आप एक साल फोन को यूज कर सकते हो और एक साल के बाद आप चाहे तो इस फोन को एक्सचेंज कर सकते हो या फिर जो बाकी थर्टी परसेंट है उसको पे कर सकते हो। तो ये भी मुझे काफी अच्छा ऑफर लगा।
फिलहाल सिर्फ सैमसंग के कुछ मॉडल्स के लिए है, इवन प्रीमियम मॉडल्स के लिए भी आप ये पा सकते हो। अब दोस्तों मुझे पता है आप गिव अवे का वेट कर रहे हैं, देन यस आप में से कोई सैमसंग गैलेक्सी F41 को जीत सकता है। Rules are pretty simple.
Number one, मुझे इंस्टाग्राम पे जाके फॉलो कीजिए और नंबर टू, उसके लेटेस्ट पोस्ट में जाके एक कमेंट छोड़ दीजिए, साथ में दो दोस्त को टैग कीजिए with hashtag B B D twenty twenty and hashtag IndiCoder.
सिर्फ एक comment, no entry done, only one comment, that's it. दोस्तों ये चीजें कीजिए और आप में से कोई एक ये जीत जाएगा, मैं विनर अनाउंस कर दूंगा। डिस्क्रिप्शन में रूल्स है, पढ़ लेना। तो गाइस वीडियो कैसा लगा कमेंट करना ना भूलिए, वीडियो अच्छा लगा तो डेफिनेटली लाइक कीजिए। तो आपका दिन शुभ रहे, मिलता है अगले वीडियो में, and peace.
With 9 brand new phone launches specially for the Big Billion Day sale and total of 22 new phones launches of Flipkart in September, you will have the widest selection of phones and deals across price segments to choose from on nowhere else but Flipkart during the Big Billion Sale.